जैहिंद जैभरत हैरवाइस कैसे आप लोग आई होप के बहुत अच्छे होंगे और सभी को सुभा की जैशी आराम समय हो रहा है चार बजे सुभा की थोड़ा जल्दी उडिया कहीं जाना है इसलिए कहां जाना है वो बाद में होता हूँगा और सबसे पहले मैं कमल को उठा देता हूँ क्योंकि उसे मेरे साथ में जाना है और फिर मैं तयार होता हूँ और फिर हम मिलते हैं आफ्टर दाप प्रेक दोस्तों आप सबका स्वागत है मोहित भार द्वाज व्लॉग में और हम घर से निकल गए हैं पांच बचके 20 मिनट पे और जैसे हम घर से निकले वह कूर सब्सक्राइब ना जा रहा है और दोनों जा रहा है कौट गादर एक ग्राम पंचायत है नगीना से रायपूर वाली लोड पर वहां पर्शाद चड़ता है तो मेरे हां से तो चड़ता नहीं है तो मैंने सोचा क्यों ना ब्लॉक वोना लिया जाए इसीपर और पूरे और यह आचुका है दोस्तों नगीना और हम लोग नगीना आ गए है रास्ते में बारिश थी और कहीं कहीं तो बड़ी भारिश थी भाई तो मैंने तो कैप लगा लिया था तो क्योंकि फेस में फिर पानी आ रहा था इसलिए और भीग भी गए हम लोग लेकिन यहां बिल्कुल नहीं है यहां तो एक भूंद नहीं है भाई और अब हम नकिना के इंदर चलना है यहां से हम फिर राय प्रुवानी रोड पे जाएंगे वोट कादर के लिए क्या मानुए से सम्वेदनाए है कि बहुत छोटा पिल्ला है यह है ना और कोई गाड़ी चड़ा गया बिल्कुल अभी अभी इस पे कि अब जानवरों की परती यह चीजें नहीं देखी जाती है मुश्किल से मुश्किल अभी तीन महां का पिल्ला नहीं होने का यह और यार गाड़ी तेज चलानी चाहिए इतनी भी तेज मचलाओ किसी की चान चली जाए इसके सिर्फे उत्रा है फई हाँ चाहिए टू वी लरका उत्रा हो या फॉर वी लरका उत्रो लेकिन इसके सिर्फे उत्रा हो या एड़ तो ये 六 द्यवा वी तो यह आगे की और बढ़ेंगे हम यहां से अगिना और यहां से ये वाला जो लेफट वाली के लिए कोत वालीन लजेववाल आप यह रिल्वे क्रॉसिंग क्रॉस करेंगे तो कोट वाली और यह पीछे वाला जो है वह नगीना के लिए है और यहां सा है यह बढ़ापूर वाला अब आप रायपूर आगे से दो जगे रास्ते जो है विभाजिक हो जाएंगे अब दिखा दूँगा आगे पहुंच के यह से और हम आपको हुमारा है नगीना और अब आचुका है नगीना का पार्क आपके सामने देखो और बहुत सुन्दर पार्क बना हुआ है वह बढ़ घ्रहपूर 13 km, मजिवाद 20 km. और यहां से दो चको रास्ते चले जाती है, खेप यह पीछे वाला रास्ता है, यह जा रहा है बलहपूर लेकिन हमने जाना रायपूर, तो ہम जाएंगे रायपूर, इधर से, अपने पायंस से, चरी पैट्राल फमके ठीक सामने से, जो रोड जाती है जाती है रायपूर और दोस्तों जब हम इस वाली रोड़ पे जो नगीना से आ रही है जब आगे ग्योर बढ़ते हैं तो देखिए यहां आके दो जगे रास्ती विभाजित हो जाएंगे चलो कमल पीछे ट्याटर है एक रास्ता तो यह जा रहा है नजेवाद के लिए बूंद की सुवर भी लोते हुए और एक रास्ता जा रहा है बिल्कु सीधा ये रायपूर ये वह वाली रोड है जो मापको मता रहा था अपने सिद्वली वाली व्लोग में ये रायपूर जो निकलती है ये सिद्वली यहां से पोड़ वाल निकल जाएगा यह वाला रास्ता यहां से सीधे जाकी और हम इतनी जल्दी निकले हैं लेगी वहां हमें जहां पर जा रहा है आप रशाच लाने तो कि अम्मोमन सभी लोगों की यह दाड़ ना रहती है कि जल्दी चलो तो मिलेगी तो हर बंदा यह सोच के आएगा तो बहुत जादे भील बिलने वाली हमें लखता है आज और हम आचुके हैं रायपूर रायपूर सादाद और यहां से जहां हमें जाना है जो समंदर पर वहां की दूरी बचती है पांस किलो मिटर और कोड़ दुआर यहां से रह यह समय समय हो रहा है छे बचके पंद्रा मिनट सुबह के लेकिन भाई साब ऐसी फिलिंग आ रही है जिसे शाम के चाह बज रहे हो इतना ट्रैफिक है और सारी की सारी भीडिया मंदर जाने वाले लोग होगी है जो लोग मंदर जाएंगे और दोस्तों कजब की भीड़ है देखो भाई के भाई के जिवाई देगी आपको जहांतर जाएंगी और हमें रुखना पड़ा है बारिश की वएसे रायपूर से आगे निकलने के बाद में ग्राम पंचायत है चंदन वाला तो बारिश बहुत तेज हो रही की तो हमें भीगना अच्छा नहीं समझा फिर वीडियो शूटिंग कर पाते हैं और इस समय च्छे बचके भी सिमिनट तो भागे लेकिन आपको अगर हम सलक पे दिखाएंगे तो इतना अरश हो रहा है ऐसा लगेगा भई शाम के च्छे बच रहे हैं बहुत जाने वाली है एक बार आपको बाहर का व्यू दिखा देता ह कि यह दिखो बारिश हो रही है हैंब अगर घर पर होते तो हम लेते भैध बारिशमें लेकिन यहान आना ठीक नहीं हमारे लिए और ये सभी लोग जो हैं महीं कोट गातर मंदिर पर जाने वाले लोग हैं बारिश से बचने के लिए खड़े हो गये देखो और जब तब तो रुखना पड़ेगा जब थोड़ी बहुत बारिश अलकी नहीं होगी और बारिश और तेज हो चुकी है देखो बूसलाधार बारिश हो रही है भाई गाओ चंदन वाला कि अधिक विजीबिल्टी कम हो चुकी है तो उसके लिए लाइट आउन कर नहीं पड़ गए सबको अपने अपने बाई कलगी और अपना भाई आगे देखो एक आजा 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 तो तो हो के आगे क्या और हम लोगों ने मेरे साथ कमल आया था और हम लोगों ने आगे जाने का जो अपना कारे करम था उसमें बदलाव कर दिया हम मंदिर तक नहीं जाएंगे क्योंकि बारिश बहुत तेज हो रही है और जाम लगा हुआ है लगभग 3 किलोमेटर पहले से मैं भी आपको बाहर का दिखा देता हूं और अगर हम अंदर गए तो मुझे 3 किलोमेटर फिर पैदल चलना पड़ेगा फिर मुझे समस्क्या होगी और इसको ऑफिस दाना फिर यह लेट हो जाएगा मैं बाहर का एक वार व्यू दिखा देता हूं देखिए आप कितना बु अगर हम आगे गए तो हम फस्त आएंगे फिर और फिर निकलानी जाएगा है पैदल चलना पड़ेगा और वह भी बरसात में ऐसी बहुत बुरा हाल है बबाइब भाई तो हम लोग यहां से वापके दा रहा है दाएंगे लिए लिए देखिए यह होता है हम आये भी थे वारिश पड़े भी नहीं रही थी और यहां के बारिश होने लगी तो आज यह मान के चलें के दर्शन जो है हमारी भागियमाज के द बहुत तेज मpentली हम इसा रही हैं कि अगश्य मि अभर दोस्तों हम लोग आज चुके हैं नगीना सी च्रीशन फे वह ठीज मत्ते बारि सुझे गवर्षे पहुत बुटी चरह भीख रहा हैं तो मैं आपको नगीना रेलवे स्टेशन दिखला रहा हूं हूँ और बीच बूला भी नी जा रहा हूँ अब तो पहले में बाहर कर देता हूं उसके बाद में रियलवे स्टेशन आपको ठीक है और देखो बारिश की दिनीचेज़ हो रही है यह और यह रियलवे स्टेशन नगीना का तो मैं आपको अंदर घुमाने चलता हूं चलो लॉक कर देए इसको हाँ साइड से लगा देए इसको और आप भादी वारिश के बीच में देख रहे हैं नगीना रियलवे स्टेशन और यहां जितनी भी भीड़ा है यह सब लोग यहां जो कोट कादर में पर्शा चाहने वाले आजे उनी की है देखो यह कि सबी लोग हो हैं जो पर्शा चणाने आये थे और नगीना रियलवे स्टेशन भी जो है बहुत पुराणा बना हुआ है जो सकता है कि धामपूर से पहला हो और शायद कोई शी ट्रेन आने वाली होगी कमल समय क्या हो रहा है और यह पैसिंजर का समय हो रहा है गंटा 20 मिनट लेट है पैसिंजर यहां बात है बात ज Lawrence का समय हो है भी का समय होता प्राइबλέ कर दोल आ अट मैंट जहाआ है क्हला व्ट बात है जो पर आएज बारिश में भीखते भीखते बुरी हाल नहीं है यहारी तुछ और लग्भा कभी 20 किलो मेटर की दूरी और तया करनी है तहांपुर जाने के लिए हैं से लगिना से धामपुर 20 किलो मेटर पड़ता है इसी बारिश में तो बना दी नहीं पाएंगे र कहा जाएंगे क्या बनाएंगे हम लोग प्रदम करें तो बार पोन दो करेंगे हैं और यहां का पर्तिक्सालियां जांइए यह नहीं उपने क्यों और हम इतनी बारिश में ब्लॉगिंग कर रहा है देखो और मैं आ चुपा हूँ अपने घर पर और आठ बचके 35 मिनट हो रहा है तीस मिनट लगे हमें नगीना से यहां तक आने में और लगबाग भीगते भीगते हो गया डिड़ घंटा जब से राइपूर से चले थे अब ब ब्लॉग बनाने गये ब्लॉग तो बनानी कुल लगे बारिश बारिश का पढ़ गया रास्ते रास्ते गा नगीना स्टेशन भी दिखा दे मैं आपको और आपको अगर मेरा यह प्रियास अच्छा लगा हो वह बारिश के बीच में तो प्लीज आप मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भोलें जिससे और कुछ नया दिखा सकूंँ मैं और सबसे पहले में मिलवा दीता हूं डेजी और नुन्नु से लावरां भाया और वास्ता में बहुत बुरी हालत हो यार दोस्तों भीगते भीगते ठान लग रही है अब युज चला किया था आज में घर सुभासे नहाज गया तंगी grand susahy तक फिर नहाना पड़े लाए अक बार है के बेचा सभी बैटावरा जो चलो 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 उंदर नुजनु मुए बारिष में किना ही चलो चलो और और मेरी माँ और पूजा मैंने कर ली है नव बचके पचास मिनट हो गया इससे में और बारिश बहुत तेज हो चुकी बाहर मैं दिखा दूँ बाहर कितना पाने चरना है और इसके बाद में नास्ता गरूँगा मेरी डाड़िस हो रही है डेजी मेरी देगे निन्नी कर रहा पिटे निन्नी इचलो सुझाओ अनुन्नु कहा है पेरी लोजी भाई सा सड़क की तो नदी बन गई पानी आया था सड़क पे हां देखो आप बारिश में अरे सदा प्याल देखो आप कितना पानी बहरा सड़क तो कि आज पूरा दिन बारिश पड़ेगी ऐसे हैं कि बहार तो बड़ा बुड़ा हो रहा है बारिश है और मा क्या कर रही है मेरी अरे मेरे दिन आस्ता मना वे जब बनना है बारिश में देखो और यह बिल्कु घर के जबे है माने बनाए थे हम लोग मार्केट के जबे नहीं खाते यह ड्रेश चेंज कर लेता हूं दूसरा नॉर्मल कबले पहन लेता हूं है न उसके बाद में फिर मैं एडिटिंग करूंगा और यह वाली वीडियो आ रही है शामको 6 बज़े में ठी ठीके जी तो मैं आग्या चाहूंगा जै हिंद जै भारत टेक केर बाबाए